हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की टिप्स में मैं आपको चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने का बहुत ही आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। चाहे वो पिंपल के दाग धब्बे हो, एक्ने हो या किसी भी तरह के दाग धब्बे हो, इस नुस्खे के इस्तेमाल से बिल्कुल साफ हो जाएँगे और साथ ही त्वचा पर बहुत ही अच्छी सी निखार आएगी और चेहरे पर बहुत अच्छा सा ग्लो आएगा। लेकिन शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे भी मेरे नए वीडियोस को देख सकें और बेल बटन को जरूर दबाएँ मेरे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा मुल्तानी मिट्टी का पाउडर। आपको मुल्तानी मिट्टी लेना है। मुल्तानी मिट्टी ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतरीन काम करता है। ये त्वचा के एक्सेस ऑयल को हटाता है, साथ ही यह त्वचा पर बहुत अच्छी सी ग्लो लाता है और हमारी त्वचा को साफ सुथरा और चिकना बनाता है। अब इसमें आपको मिक्स करना है दूध। आपको इसमें दूध लेना है। आप कच्चा दूध या उबला हुआ कोई सा भी दूध आप ले सकते हैं। दूध हमारी त्वचा की रंगत को निखारता है और हमारे चेहरे से दाग धब्बों को दूर करता है। इसके बाद इसमें आपको मिक्स करना है हल्दी। आपको इसमें हल्दी मिक्स कर लेना है। हल्दी हमारी त्वचा के रंग को निखारने में बहुत ही ज्यादा कारगर होता है और यह दाग धब्बों को भी दूर करने में बहुत ही ज्यादा कारगर होता है। इन सारी चीजों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और एक पेस्ट तैयार कर लेना है। मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक गर्मियों के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतरीन माना जाता है। आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब इसे अपने चेहरे पर लगाना है। चेहरे और गर्दन पर लगाएँ और इसे सूखने दें। सूखने के बाद इसे आपको नॉर्मल पानी से धो लेना है। इसका इस्तेमाल आप हफ्ते में दो से तीन बार जरूर करें। इससे आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। आपके चेहरे के दाग धब्बे तो दूर होंगे ही, साथ ही आपके चेहरे पर अच्छी सी ग्लो आएगी और आपके चेहरे की रंगत में काफी निखार आएगा। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।